प्राइबेट हॉस्पिटल और यहां के डॉक्टरों की फीज इतनी होती कि किसे आम आत्मी की पूरी जम भूझें के अस्पताल डॉक्टर और दवाईयों के फीज में चली जाती है अगर आपको किसी हस्पताल के मेडिकल से कोई टैबलेट लिरनी हो जोकि उसी हॉस्पिटल के डॉक्टर ने लेखी है तो उस मेडिकल पर आपको 400 की मिल रही है और वही दवाई अगर आपको किसी जनोशदी की अंदर से लेते हैं तो भहे आपको 50 से 200 रुपा तक की मिल बहीं इस दुनिया में कई अस्पताल और डॉक्टर ऐसे भी हैं जो सिर्फ कुछ रुपए या फिर्फिरी में आपका इलाज करते हैं आज हम आपको भारत के रायफुर में इस्तित सरी सत्त साइस हमजीबनी होस्पिटल के बारे में बताने जा रहे हैं देश का एक ऐसा अस्पताल जिसका दिल सिर्फ बच्चों के लिए धड़कता है यहां बच्चों के दिल से संबंदित रोगों के इलाज मुफ्त होता है इस अस्पताल की लोग पी रेता केवाल हमारे देश में ही नहीं दुनिया भर से लोग यहां इलाज के लिए आते हैं 36 गर के अटल नगर में डवंबर 2012 में इस अस्पताल को बनाया गया था जिसमें कोई कैश काउंटर ही नहीं है इस अस्पताल में इलाज पूरी तरह से मुफ्त है और इलाज ही नहीं दवाईयां भे फिरी मिलती है यहां पैसों के लिए देने के लिए कोई इंतिजाम नहीं है इस अस्पताल का कोई रेश्टेसन चार्ज भी नहीं है साथ ही आपको बताते चले यह है अस्पताल सिर्फ बच्चों के लिए है जो कि दिल की बीमारी से संबद देता है इस हॉस्पिटर में जो मरीज की देख करने के लिए साथ में व्यक्ति आता है उसके लिए भी यहां रहना खाना मुफ्त है अगर कोई यहां के कैंटीन से खाना खाता है तो उसे सिर्फ साधरन चार्ज ही देना पड़ता है तो ते दिन सिर्फ छे मरीजों के रेश्टेशन ही किये जाते हैं इमर्जेंसी होने पर उ किसी और तरह की बीमारी है जैसे सर्दी खासी जो खाम या खुजली तो पहले उसे ठीक किया जाता है चाहें इसे ठीक होने में कितने भी दिन क्यों न लग जाए अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंदा रहे वीडियो को लाइक करें शेयर को और सब्सक्राइब गरम आच कि यह आपको कच्छे शायत के अच्छे गुडबकता परदान करता है आप इस पर भारोसा इसले भी कर सकते हैं क्योंकि यह देश के भाहर भी जाता है और इसको जर्मन की लेव रोटरी में भी टेस्ट किया जा चुका है